आप सभी को नमस्कार, सुप्रभात। Sarthak government job point YouTube channel आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता है। चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, बेल आइकन दबा करके रख लें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप उसे शेयर कर पाएँ। काफ़ी सारी महत्वपूर्ण अपडेट हैं, इसलिए आप सभी लोग वीडियो में एंड तक जरूर बने रहें और चैनल को अधिक से अधिक लोगों में शेयर ज़रूर किया करें। सबसे पहली अपडेट है, आज एक ट्विटर पे महाअभियान रखा गया है बीएड विद्यार्थियों की तरफ से, और आप सभी लोग भी ट्वीट ज़रूर करें। हम सभी लोग अब जनप्रतिनिधियों के माध्यम से ही केंद्र सरकार का ध्यानाकर्षण इस मुद्दे पर करवाएंगे ताकि हम लोगों को रिलैक्स मिल सके, क्योंकि सर्वोच्च न्यायालय से ज़्यादा कुछ अब होने वाला है नहीं और हम सभी लोगों ने सारी जुगत करके देख ली है। हालांकि बहुत से विद्यार्थियों का ये मानना है कि विस्तृत बेंच में चला जाए और बहुत से विद्यार्थियों का ये भी कहना है कि हम लोग अगर पुनर्विचार याचिका दायर करके देख लें तो हो सकता है कि कुछ हमें लोग को राहत मिल जाए। तो देखिए, जो आदेश सर्वोच्च न्यायालय ने दे दिया है वो सोच समझ के ही दिया है, ठीक है ना। तो फिर से जो है मतलब पुनर्विचार याचिका करना हमें नहीं लगता है कि कुछ ज़्यादा इसमें एडवांटेज विद्यार्थियों को मिलेगा। हाँ, विस्तृत बेंच की बात रही है तो विस्तृत बेंच में जब एक कार्यदायी संस्था जो आप सभी लोगों को रिलैक्स दे सकती है या देती है, जब वो अपने तर्कों के माध्यम से या जो इसके लिए जिम्मेदार है एमएचआरडी मिनिस्ट्री, वो स्वयं वहाँ पर रिप्रेजेंट करें इस मुद्दे को, तो जाहिर सी बात है थोड़ी सी बहुत चीज़ें बदल जाती हैं। लेकिन ऐसी परिस्थितियाँ तभी हो सकती हैं जब इन चीज़ों के लिए उनको एग्री किया जाए। इसमें आप सभी लोगों की एकता, आप सभी लोगों की अखंडता दोनों आवश्यक है। अगर खंड खंड हो गए तो फिर सब कुछ समाप्त है। अगर एकता दिखाएंगे तो जाहिर सी बात है हम लोग कुछ ना कुछ बेहतरीन सा कर पाएंगे, ठीक है ना। तो बीएड करने वाले जो विद्यार्थी भाई बहन हैं वो अब चूँकि प्रदर्शनों का दौर चल निकला है, फिर से एक बार सभी समितियों को एक्टिव किया जा रहा है और अब विद्यार्थी भी थोड़ा सा पंचुअल हो रहे हैं इस चीज़ के लिए। तो आप सभी लोगों से भी मैं गुजारिश करना चाहूँगा कि आप सभी लोग भी चैनल को अधिक से अधिक शेयर करिए और बीएड के विद्यार्थियों को अधिक से अधिक जोड़िए। आज ट्विटर पे हैशटैग है बीएड फॉर न्याय, ठीक है ना, बीएड वांट्स न्याय। तो आप सभी लोग भी इस हैशटैग को खूब वायरल करिए, खूब चलाइए, खूब ट्वीट करिए। जितनी अधिक संख्या में हो सके उतनी अधिक संख्या में ट्वीट करिए। कम से कम तीन करोड़ चार करोड़ ट्वीट हो जाने चाहिए आज की डेट में। आप सभी लोग अधिक से अधिक संख्या में इसको ट्वीट करिए ताकि हम लोग जो पत्राचार कर रहे हैं, प्रधानमंत्री से लेकर के गृह मंत्री तक, एमएचआरडी से ले, मिनिस्टर से लेकर के आपके केंद्र सरकार के मंत्रियों तक, सांसदों तक, विधायकों तक, जितनी भी पत्राचार कर सकते हैं आप सभी लोगों के क्षेत्र में भी, लोकल में भी सांसद होंगे, विधायक होंगे, मंत्री होंगे, आप लोग उनसे पत्राचार करिए। 10-15 लोगों की संख्या में जाइए, उनसे मिलिए, उनको पत्राचार करिए, उनको ज्ञापन दीजिए और उनसे अपनी व्यथा बताइए। देखिए, अब विद्यार्थी एकजुट होना शुरू हो गए हैं, क्योंकि पश्चिम बंगाल में भी स्थितियां आपकी डावाडोल हो रही हैं और वहाँ भी विद्यार्थियों ने, भाई अब लोकसभा चुनाव है नज़दीक, तो इस पर कम से कम नहीं तो जब 2-3 महीने गवर्नमेंट अभी प्रभावी ढंग से काम करेगी, उसके बाद वो कार्यवाहक हो जाएंगे, है ना। तो कार्यवाहक बनने के पहले हम लोगों को क्या करना है, हम लोगों को अध्यादेश ले लेना है इस पर। तो इसके लिए एकता की आवश्यकता है। बीएड इन पीआरटी का सपना तभी साकार हो सकता है जब आप लोगों में एकता होगी। जब तक आप लोगों में एकता नहीं होगी, कोई भी चीज़ें वो पॉसिबल नहीं हो सकती हैं, ठीक है ना। न्यायालयी प्रक्रिया से हम सभी लोगों ने गुजर कर देख लिया है। न्यायालयी प्रक्रिया में हम सभी लोगों ने अपना सब कुछ न्यौछावर कर दिया, ठीक है ना। लेकिन फिर भी हम लोगों को मिले क्या, वही रिजल्ट, ढाक के तीन पात। तो ढाक के तीन पात तो होते ही है, है ना। ढाक में मतलब ढिठोर में, मतलब पलास में कितने होते हैं, तीन ही पत्ते तो होते हैं, तो वो हमेशा से ही रहेंगे। इससे बेहतरीन है कि भाई न्यायालय है तो वो नियम कानून संविधान सभी को देख करके तभी ऑर्डर करते हैं, ठीक है ना। और नियम के विपरीत कोई चीज़ होगा तो चाहे जितना बड़ा नुकसान क्यों ना हो जाए, वो उसको खारिज कर ही देंगे। तो 5 वर्ष के बाद ये चीज़ें पकड़ में आना, ये चीज़ें देख पाना कि हाँ ये गलत है, और ये कह करके कि आपने उच्च शिक्षा की ट्रेनिंग ले रखी है और आप प्राइमरी लेवल पे पढ़ाने के योग्य नहीं हो, ऐसा कह करके बीएड के विद्यार्थियों को बाहर कर देना। चलिए बीएड के विद्यार्थी बाहर हुए तो हुए, साथ ही साथ वो चयनित विद्यार्थी जो 2-3 साल से 4 साल से सर्विस कर रहे हैं उनको भी अब बाहर किया जा रहा है। ऐसी परिस्थितियों में स्थितियां बहुत ही गंभीर होती जा रही हैं। आप सभी लोगों से सहयोग की आवश्यकता है। आप सभी लोग सहयोग करें, एकजुटता दिखाएं। आप लोगों की आवाज़ बननी चाहिए और आप सभी लोगों को भी इन सभी चीज़ों में पार्टिसिपेट करना चाहिए। अधिक से अधिक लोगों में चैनल को शेयर करिए, वीडियो को लाइक किया करिए और एकजुटता रखिए, ताकि कोई भी आंदोलन चला जाए, चाहे वो डिजिटल चाहे वो फील्ड पे, आप सभी लोगों का सहयोग मिलना चाहिए। ये समय हम सभी लोगों के लिए बहुत ही एसेंशियल है, इसलिए आप सभी लोगों को एकजुट होकर के ही प्रदर्शन करने की आवश्यकता पड़ेगी, ठीक है ना। इस समय नेता आप सभी लोगों की सभी बातें सुनेंगे, क्यों? क्योंकि उनको वोट लेना है, ठीक है। विपक्षियों से कुछ भी हासिल होने वाला नहीं है, विपक्षी सिर्फ हो हल्ला कर सकते हैं, बाकी और कुछ भी नहीं। आप सत्ता पक्ष से संपर्क करिए, उनके मंत्रियों को, सांसदों को, विधायकों को ज्ञापन दीजिए और अपनी बातें रखिए उनके सम्मुख। आपकी कॉन्स्टिट्यूंसी में और जो चीज़ें आती हैं, जो जनप्रतिनिधि चुन करके गए हैं, उनसे संपर्क करिए, उनको ज्ञापन दीजिए और उनसे अपनी बातों को प्रभावी ढंग से रखने के लिए आप सभी लोग पूरा पूरा प्रयास करिए। जाहिर सी बात है विजयश्री हम लोगों की होगी, इसलिए आप सभी लोग भी हैशटैग चलाइए जो डिजिटल मिशन हो, क्योंकि जब आप एकजुट नहीं रहोगे हम किसको बताएंगे कि हाँ भैया ये डिजिटल मिशन है, ये ट्विटर पे ये हैशटैग के साथ ट्वीट करना है, बीएड वांट्स न्याय। आप सभी लोगों को आज इसको ट्रेंड करा देना है, नंबर वन पे ट्रेंड होना चाहिए ऑल ओवर इंडिया, ठीक है ना। खूब ट्वीट करिए, खूब ट्वीट करिए, ऐसा नहीं कि एक विद्यार्थी एक ट्वीट करे, एक विद्यार्थी सौ सौ ट्वीट करे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। लेकिन कोशिश यही करिएगा ये नंबर वन ट्रेंड होना चाहिए, कम से कम तीन करोड़ से लेकर के पाँच करोड़ ट्वीट हो जाने चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बात करेंगे आपके कल की मीटिंग को लेकर के। कल माध्यमिक शिक्षा विभाग की मीटिंग हुई है और सबसे बड़ी चीज़ ये है कि इसमें शैक्षिक अर्हताओं को लेकर के, क्योंकि टीजीटी की अर्हता अलग है, एलटी की अर्हता अलग है, ठीक है। इन तमाम मुद्दों को लेकर के चर्चा हुई है और काउंटर में चूंकि अब शासन के माध्यम से सारी चीज़ों को डिक्लेयर किया जाना है, अगर शासन की ये मंशा रहेगी कि जो टीजीटी में अर्हता है वही सेम आपकी एलटी में होगी, ये चीज़ों का क्लेरिफिकेशन हो जाए फिर आपका विज्ञापन जारी हो जाएगा। इन तमाम मुद्दों को लेकर के बातचीत हुई है और माध्यमिक शिक्षा सचिव महोदय ने इस बारे में शासन को पत्र भी लिखा है। अब देखना दिलचस्प होगा कि इस पत्र का जवाब क्या मिलता है। क्या टीजीटी की नियमावली ही एलटी के ग्रेड में जाएगी या एलटी की नियमावली अलग रहेगी, टीजीटी की नियमावली अलग रहेगी। लेकिन इस पर हाई कोर्ट का आदेश होने के बाद अब ये चीज़ें स्पष्ट हो गई हैं कि जो टीजीटी की नियमावली रहेगी सेम वही आपकी एलटी की नियमावली रहेगी, ठीक है ना। तो जो इसमें कह सकते हैं कि वैमनस्यता है, वैमनस्यता ये कि एलटी अलग क्राइटेरिया पे होती है और टीजीटी आपकी अलग क्राइटेरिया पे होती है। थोड़ा सा इसमें सामंजस्य बिठाने की कोशिश की जा रही है और बहुत जल्दी ही आप सभी लोगों को इसका सार्थक परिणाम देखने के लिए मिल जाएगा, क्योंकि भाई अपनी जगह पे एलटी भी सही, अपनी जगह पे टीजीटी भी सही, है ना। एक ही संस्थान के लिए, एक ही पद के लिए दो अलग अलग नियमावलियाँ नहीं हो सकती हैं, भले ही वो गवर्नमेंटेड हो, भले ही वो अर्धशासकीय सहायता प्राप्त हो। जब सिलेबस सेम और सारी चीज़ें सेम सेम होती हैं और टीचर वही पढ़ाता है जो वहाँ पे पढ़ाया जाता है, तो जाहिर सी बात है इसमें आपको समानता तो देखने के लिए मिलेगी। इससे विद्यार्थियों को भी लाभ होगा और विद्यार्थियों को भी किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं होगी। जो परिवर्तन आपके Lt GIC में होना है वही परिवर्तन आपके टीजीटी और पीजीटी में होना है, ठीक है ना। तो इन सारे परिवर्तनों को लेकर के बात हुई है और सहमति भी बनी है काफ़ी सारे मुद्दों को लेकर के। अब शासन से डिक्लेरेशन के लिए पत्र भेजा गया है। अब इसका डिक्लेरेशन आपको दो दिन में भी देखने के लिए मिल सकता है, चार दिन में भी देखने के लिए मिल सकता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि पचास दिन लग जाएंगे या दो महीने लग जाएंगे या लोकसभा चुनाव के बाद होंगे, ऐसा कोई चीज़ें नहीं है, ठीक है ना। डिक्लेरेशन बहुत जल्दी होगा क्योंकि लोक सेवा आयोग भी चाहता है कि हम जल्दी से जल्दी विज्ञापन जारी करें। आज बहुत से हमारे प्रतियोगी भाई बहन भी जा रहे हैं प्रदर्शन करने के लिए, ठीक है। आप सभी लोग भी प्रदर्शन करिए, हम सभी लोग भी प्रयासरत हैं, हम सभी लोग भी आप सभी लोगों के साथ हैं। और जो यूपीपीएससी का अपना एक क्राइटेरिया रहा है, क्योंकि विद्यार्थी मिलते तो हैं अध्यक्ष महोदय से, लेकिन वो पीसीएस में प्रतीक्षा सूची को लेकर के मिलते हैं, ठीक है ना, वो एज के या एक्स्ट्रा अटेम्प्ट के लिए नहीं मिलते हैं, ठीक है। और शासन को प्रस्ताव भेजे जाने के बावजूद भी शासन ने अगर इसको डिक्लेयर नहीं किया तो जाहिर सी बात है कि ये विद्यार्थियों को कहीं ना कहीं तो नाकामी जरूर रही। इतने सारे हमारे सीनियर भाई बहन हैं, लेकिन इन्होंने कभी भी अध्यक्ष से मिलने की या सचिव से मिलने की कोशिश नहीं की। अगर आप सभी लोग भी अपना पूरा एक ग्रुप बना करके जाते और सचिव महोदय से मिलते या अध्यक्ष महोदय से मिलते तो हो सकता है कि आप लोगों के लिए कुछ बेहतर बेहतरीन सी अपॉर्चुनिटी सामने आ जाती, लेकिन आप सभी लोगों ने नहीं किया ऐसा। हालांकि मुख्यमंत्री महोदय से आप सभी लोगों के पक्ष को रखने के लिए हम सभी लोग पूरी तरीके से कटिबद्ध हैं, प्रतिबद्ध हैं और इन तमाम मुद्दों को लेकर के हम लोग लखनऊ कूच करेंगे और आप सभी लोगों की समस्याओं को रखेंगे। साथ ही साथ एलटी ग्रेड जीआईसी प्रवक्ता के लिए और प्राथमिक शिक्षक भर्ती के साथ साथ जूनियर भर्ती के लिए इन तमाम मुद्दों पर हम सभी लोग उनके सम्मुख अपना व्यथा, अपने मन का दर्द रखेंगे, ताकि उनका भी ध्यान आकर्षण हो सके कि हाँ क्या चीज़ें उत्तर प्रदेश में चल रही हैं, क्योंकि अधिकारी तो सब बेहतरीन बेहतरीन बताते हैं, है ना। तो उनको भी यथार्थता पता होनी चाहिए कि क्या चीज़ें चल रही हैं, विद्यार्थी किस बात को लेकर के परेशान हैं, किस लिए प्रदर्शन हो रहे हैं, किस लिए आंदोलन हो रहे हैं, है ना, विद्यार्थी कहाँ बैठे हैं, पचास दिन से कहाँ बैठे हैं, पैंतालीस दिन से, ये सारी चीज़ें उनको पता होनी चाहिए, है ना। अधिकारीगण है तो वो सब कुछ बेहतरीन बेहतरीन सा ही बताते हैं। क्यों? क्योंकि उनको पता है कि अगर कुछ भी इधर उधर का बताएंगे तो फिर पता लगा हमारे के ऊपर गया आज गिर गई, है ना। तो इन तमाम चीज़ों को लेकर के हम सभी लोग मुख्यमंत्री महोदय के पास जाएंगे और पीसीएस में एक्स्ट्रा अटेम्प्ट को लेकर के हम लोग कोशिश करेंगे। भाई रहना तो कोशिश करना ही है, है ना, कुछ हमारे हाथ में तो है नहीं। ऐसा भी नहीं है कि मतलब हमारे हाथ में होता तो हम आज आपको दो नहीं पांच अटेम्प्ट दे देते, क्या दिक्कत थी, लेकिन हमारे हाथ में कुछ है नहीं। हम रिक्वेस्ट ही कर सकते हैं, हम प्रयास ही कर सकते हैं और उसके लिए हम पूरी तरीके से प्रतिबद्ध हैं। आप सभी लोगों के लिए प्रयास होगा और ये अंतिम प्रयास होगा। इसमें जो परिणाम हासिल होना होगा हो जाएगा, नहीं होगा तो नहीं होगा, ठीक है ना। क्योंकि बहुत से विद्यार्थियों ने बहुत कोशिशें की हैं, हम सभी लोगों ने प्रयास किए हैं, जनप्रतिनिधियों के माध्यम से हम लोगों ने मुख्यमंत्री महोदय तक संदेश पहुंचवाया है और काफ़ी सारे मंत्री, विधायक, सांसदों से मिलकर के उनको ज्ञापन दिए हैं और सभी का रिजल्ट ढाक के तीन पात ही रहा है, ठीक है। तो अब ये आखिरी कोशिश है, ये आखिरी ब्रह्मास्त्र है, चला करके देखते हैं, हो सकता है कि कुछ आप सभी लोगों का हला भला हो जाए, है ना। तो आप सभी लोग भी एक ट्विटर का मिशन चला सकते हैं, एक डिजिटल मिशन चला सकते हैं कि आप लोग एक्स्ट्रा अटेम्प्ट की मांग करें। उन सभी विज्ञप्तियों के साथ जो विज्ञप्तियाँ आप सभी लोगों ने हमें प्रेषित की हैं, उन सभी विज्ञप्तियों को वहाँ पे हैशटैग करिए, ईमेल्स भेजिए और अपना ग्रुप करके, क्योंकि आप सभी लोगों का ग्रुप बहुत मजबूत होता है, ठीक है। और आप सभी लोग भी थोड़ा सा प्रयास कर सकते हैं कि आप लोगों की मांगें, कम से कम ऐसा कोई भी मंत्री या सांसद या विधायक नहीं होता जो ट्विटर यूज़ नहीं करता है, है ना, सभी लोग करते हैं। तो इससे बेहतरीन है कि आप लोग भी थोड़ा सा अपनी मांग को उठाइए, ताकि आप लोगों की भी बातें तो उनको पता चले कि हाँ विद्यार्थी किस चीज़ की मांग कर रहे हैं, है ना। अब देखिए, यूपी कांस्टेबल में विद्यार्थियों को प्राप्त करना था एज रिलैक्सेशन, विज्ञापन जारी हुआ, उसमें एज रिलैक्सेशन नहीं था, लेकिन लगातार हम लोगों ने जनप्रतिनिधियों से संपर्क किया। लगातार संपर्क होने के बाद जब ज्ञापन आदि प्रस्तुत किए गए, क्योंकि उनको भी पता था हाँ भैया लोकसभा चुनाव है और हमें वोट मांगने जाना है और विद्यार्थियों की पर्याप्त संख्या, संख्या बल दिखनी चाहिए। एक दो चार पाँच दस पंद्रह बीस सौ दो सौ से काम नहीं चलता है, ठीक है ना, संख्या बल दिखना चाहिए। जहाँ पे दस हज़ार विद्यार्थी एकत्रित हो गए और उन्होंने इस चीज़ को हम लोगों ने दिखाया कि दस हज़ार से अधिक की संख्या है, तो उनको ये भी एहसास हो चला कि हाँ वास्तविकता में दस हज़ार इनके पास हैं। तो जाहिर सी बात है कि ऐसे तो पूरे प्रदेश में बहुत सारे विद्यार्थी होंगे, है ना। पाँच साल से वैकेंसी नहीं है। आप सभी लोगों की मांग जायज़ है, लेकिन आप सभी लोगों में एकजुटता नहीं है, एकता नहीं है, है ना। वो सोचते हैं कि फलनवा कर दे, वो सोचते हैं ढमकवा कर दे, वो सोचते हैं फलनवा कर दे, तो इसी चीज़ में आप सभी लोगों का समय निकलता जा रहा है। आप सभी लोग एकजुटता दिखाइए, ठीक है, और एक ग्रुप बनाइए। ग्रुप बनाने के बाद उस चीज़ को आप लोग फॉलो भी करिए, ठीक है, ताकि आप लोगों का भी संख्या बल दिखे। पूरे प्रदेश में आप सभी लोग एकत्रित कर सकते हैं जो एज रिलैक्सेशन प्राप्त करना चाहते हैं। आप लोग तो सोशल मीडिया से जुड़े हुए व्यक्ति हो, हम तो फिर भी नादान बालक की तरह हैं आप लोगों के सामने, क्योंकि आप लोगों ने प्री मेंस इंटरव्यू पता नहीं क्या क्या दिया होगा, है ना। हम तो अभी आप सभी लोगों के सामने नौसिखिए हैं, फिर भी आप लोगों के लिए प्रयास करने के लिए तैयार हैं। आप सभी लोग भी थोड़ा सा इसमें कोशिश करिए ताकि कुछ बेहतरीन से एडवांटेज आप सभी लोगों को प्राप्त हो सके। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बात करेंगे आपके एक और महत्वपूर्ण मुद्दे को लेकर के, जो कि संबंधित है यूपीटीईटी। यूपीटीईटी का विज्ञापन आप लोगों को फरवरी लास्ट में देखने के लिए मिलेगा। आपका शिक्षा सेवा चयन आयोग जनवरी लास्ट तक गठित हो जाएगा, उसके बाद एग्जाम का शेड्यूल इनका जारी होगा, जिसमें आप लोगों को टीजीटी, पीजीटी और आपका असिस्टेंट प्रोफेसर यूपीटीईटी, साथ ही साथ जूनियर की शिक्षक भर्ती, ठीक है, ये तमाम विज्ञापन आप सभी लोगों को देखने के लिए मिलेंगे और जो पुराने आपके विज्ञापन है उनका एग्जाम शेड्यूल देखने के लिए मिलेगा। तो विद्यार्थी इस बात को लेकर के परेशान थे कि जूनियर में वैकेंसी आएगी कि नहीं। हाँ आएगी, विद्यार्थियों की मांग इकतालीस हज़ार की है, लेकिन गवर्नमेंट इकतालीस हज़ार नहीं देगी, आपको कम से कम बाईस हज़ार पदों का भी विज्ञापन देखने के लिए मिलेगा, इसमें कोई दो राय नहीं है।
रही बात आपके एलटी ग्रेड और जीआईसी प्रवक्ता को लेकर के, देखिए लोक सेवा आयोग स्पष्ट कर चुका है कि हमें काउंटर लेटर प्राप्त हो जाए कि हाँ शासन ये बोल दे कि हाँ हम टीजीटी की नियमावली को एलटी में लागू कर रहे हैं और एलटी और टीजीटी की नियमावली सेम रहेगी। जो योग्यता हम टीजीटी में रख रहे हैं वही योग्यता आपकी एलटी में होने वाली है, क्योंकि शासन ही सब कुछ करना है। ऐसा नहीं कि माध्यमिक शिक्षा सेवा अधिनियम या किसी प्रकार की नियमावली का संशोधन अधिकारीगण करते हैं, ये करता शासन है। तो शासन अगर इस चीज़ को क्लियर कर देता है, हम विज्ञापन तुरंत जारी कर देंगे। ये कल की मीटिंग का सारांश है, ठीक है ना। और इस मुद्दे को लेकर के आदरणीय माध्यमिक शिक्षा सचिव और राजकीय अपर सचिव महोदय ने संयुक्त रूप से शासन को पत्र लिखा है कि इन सारी चीज़ों को क्लेरिफाई किया जाए ताकि विज्ञापन आदि को जारी करने के संबंध में उचित जो है वो कदम उठाया जा सके। अब शासन इस चीज़ को क्लियर करेगा और बहुत जल्दी इसको क्लियर करवा लिया जाएगा। आप सभी लोग निश्चिंत रहें इसके लिए। आप लोग सहयोग करें, साथ आएँ, साथ जुड़ें। जो विद्यार्थी, जो भाई बहन हमारे साथ हमारी टीजीटी पीजीटी की याचिका से जुड़ना चाहते हैं, वो भाई बहन हमारे साथ जुड़ सकते हैं। एक बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है 2016-2021 के लिए। और आप सभी लोग आइए, साथ जुड़िए और ताकि आप लोगों के लिए कुछ बेहतरीन सा किया जा सके, ठीक है। आठ सौ तीस बत्तीस बहत्तर दो सौ बयासी इस व्हाट्सएप नंबर के जरिए आप सभी लोग हमसे जुड़ सकते हैं और बेहतरीन अपॉर्चुनिटी का लाभ उठा सकते हैं। रही बात आपके यूपी ट्रिपल एस सी की, सूचना प्राप्त हो रही कि 20 तारीख के बाद यूपी ट्रिपल एस सी में पाँच सदस्यों की नियुक्तियां हो सकती हैं, ठीक है। उसके बाद आप लोगों के साक्षात्कार, पेंडिंग रिजल्ट आदि को लेकर के तो अध्यक्ष और सचिव नियुक्त किए जा चुके हैं कि आप रिजल्ट जारी कर सकते हैं। शासन से अनुमति लेने के बाद फटाफट रिजल्ट जारी किए जा सकते हैं। कुछ रिजल्ट आप लोगों को इसी जनवरी में देखने के लिए मिलेंगे। पीईटी 2023 को लेकर के भी विद्यार्थी थोड़ा सा एग्रेसिव हैं, बोलते हैं भैया कब तक इसका परिणाम आएगा। तो पीईटी 2023 इतना इंपॉर्टेंट नहीं जितना आपका वीडियो री एग्जाम है, जितना आपकी मुख्य सेविका है, जितना आपकी एसओ का परिणाम है, जितना जेई का परिणाम है, ठीक है ना। 2016 के इंटरव्यू है, उतना इंपॉर्टेंस फिलहाल मुझे नहीं लगता कि पीईटी 2023 है, ठीक है। लेकिन फिर भी विद्यार्थी भाई परीक्षा दिया तो उसका परिणाम तो चाहेंगे ही। तो आप लोगों के लिए ये सार्थक प्रयत्न उठाए जा रहे हैं, बहुत जल्दी आप लोगों को इसका रिजल्ट प्राप्त हो जाएगा। विद्यार्थियों की समस्याएं हमेशा से ही दूर कराने के लिए Sarthak government job point YouTube channel हमेशा ही प्रयासरत रहा है और हम लोगों का यही प्रयास है कि आप लोगों के लिए कुछ बेहतरीन से किया जाए ताकि गुड रिजल्ट आप लोगों तक डिलीवर किया जा सके। जनप्रतिनिधि इस समय आप सभी लोगों की बातों को बहुत गंभीरता से सुनेंगे। जनप्रतिनिधि इस समय आप सभी लोगों की बातों को सुनने के बाद आपकी जो समस्याएं होंगी उन समस्याओं को दूर करने का प्रयत्न भी करेंगे। क्यों? क्योंकि भैया लोकसभा चुनाव सर पे आ चुका है, ठीक है ना। पार्टियां इलेक्शन मोड में जा चुकी हैं, इसलिए आप लोगों की बातों को बहुत ही गंभीरता से सुना जाएगा। आप सभी लोग भी थोड़ा सा प्रयास करिए, विधायकों के पास कोशिश करिए कि मत जाइए। अगर विधायक आपके अगल बगल में हैं, जिले में है, तो नहीं के पास जाइए, लेकिन रूलिंग पार्टी होनी चाहिए, ठीक है ना। विपक्षी नहीं, विपक्षी से कोई मतलब नहीं है, सत्ता पक्ष को पकड़िए और उनसे अपनी बातों को आप प्रभावी ढंग से रखिए और उनको अपना ज्ञापन दीजिए और कोशिश ये करिए कि उस ज्ञापन को तत्काल वो सीएम सर तक पहुंचाएं।
ठीक है ना। हम लोग भी प्रयासरत हैं, हम लोग भी लगातार बीएड विद्यार्थियों के लिए, सभी के लिए प्रयास कर रहे हैं ताकि आप लोगों को कुछ बेहतरीन सा परिणाम हासिल हो सके। आज लोक सेवा आयोग में एलटी ग्रेड को लेकर के हम लोगों का संयुक्त रूप से एक धरना प्रदर्शन है और कोशिश यही है हम लोगों की की जा रही है कि जल्दी से जल्दी आप लोगों का विज्ञापन जारी करा सकें, क्योंकि हम लोग फाइनल मोड में आ चुके हैं। हम लोगों को विज्ञापन चाहिए हर हाल में, हर कीमत पे। खंड शिक्षा अधिकारी के तेरह सौ उनहत्तर पदों का अधियाचन होने के बाद जो प्रमोशन आदि के माध्यम से जो भी जो है लीपा पोती हुई, चलो ठीक है, कम से कम नहीं जितने पद हैं उसका विज्ञापन जारी किया जाए। विद्यार्थी इतने दिन से इंतजार कर रहे हैं और अधियाचन आने के बाद भी अभी तक विज्ञापन नहीं आया। वही स्थितियां आप सभी लोगों की एलटी ग्रेड और जीआईसी प्रवक्ता को लेकर के भी हैं। एलटी ग्रेड जीआईसी प्रवक्ता से जो चीज़ें एब्जॉर्व की गई टीजीटी और पीजीटी में, वो था जीएस। जीएस को एब्जॉर्व कर लिया गया और क्वेश्चन नंबर ऑफ क्वेश्चन बढ़ा दिए गए। पहले 125 आता था, अब 150 प्लस आएगा, है ना, 150 आएगा, प्लस नहीं 150 आएगा। तो चलिए ठीक है कि वहाँ से वहाँ चीज़ें चली गई, तो भैया एलिजिबिलिटी उठा करके डाल लो, क्या दिक्कत है, है ना। विद्यार्थियों को तो चाहिए सिर्फ विज्ञापन, एग्ज़ाम और टाइम से रिजल्ट। तो इसमें थोड़ा सा प्रयास आप सभी लोग भी करें, सहयोग करें, अधिक से अधिक संख्या में वीडियोस को शेयर किया करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक ज़रूर किया करें। धन्यवाद, आप सभी का दिन शुभ हो।